इस वक्त भोपाल से मिल रही बड़ी ख़बर के साथ बंसल न्यूस के ख़बर का बड़ा असर हुआ है किर्गस्तान में फंसे मद्धिपडेश के चात्रों को वापस भोपाल लाया जाएगा चात्रों ने बंसल न्यूस के जरिये सरकार से गोहार लगाए थी कि उन्हें दोसों इनकी संख्या सबसे पहले बंसल न्यूस ने ख़बर दिखाई थी किर्गस्तान की रायधानी बिश्कीक में MBBS की पढ़ाई ये सबी चात्रों कर रहे हैं इस वक्त ही बड़े ख़बर भोपाल से किर्गस्तान की रायधानी बिश्केक में MBBS के स्टुडेंट फसे हुए थे बंसल ने इस ख़बर को प्रमुक्ता से दिखाया और ख़बर का असर हुआ है और अब सारी ही स्टुडेंट्स वापस भोपाल लाए जाएंगे फ्लाइट टैकर ली गई है चले सीधे हम रुक कर रहे हैं इस ख़बर पर ताज अपडेट के साथ विजमान के विशेश समधाता हमारे साथ लाइफ जुर चुके न्यूस रूम से विजे जी बंसल नियूस के ख़बर का ये बड़ा असर हुआ है जहां पर फंसे हुए स्टुडेंट्स जिन्होंने ब बास को सरकार तक पहुचाया था और इसी वज़े से सरकार ने संग्यान लिया है किरगिस्तान में मेटिकल की पड़ाई करने के करीब 300 से जादा जो चात्र हैं वो पिछले तीन महिने से फसे हुए हैं चुकि अंतराश्ट्री उडाने बंद हैं और अंतराश्ट्री उडान देशों में फसे हुए थे उन्हें वापस लाया है मद्यविदेश सरकार से यह गोहार लगाई गई थी और अब मद्यविदेश सरकार ने यह पहल करते हुए मंजूरी मांगी केंदर सरकार से और उसके बाद यह पूरा इंतजाम हुआ है तो एक अच्छी खबर है राहत भ बड़ा असर हुआ है और विजय जी मारे साथ लगा था जुड़े हुए विजय जी यह एक अच्छी बात है कि अब उन स्टूडेंट्स के बारे में भी सोचा जा रहा है जो जगा जगा फंसे हुए हैं तबाम तरह के प्रयास लाने के लिए किये जा रहे हैं इस तरह की ख लॉकडाउन जब से हुआ है उसके बात से अंतराश्ट्री उडाने बंद है सभी देशों ने दुनिया के सभी देशों ने अंतराश्ट्री उडानों पर प्रतिबंद लगा दिया है तो जो जहां पर फसा हुआ था वो वहीं पर फसा हुआ रह गया और उमीद थी कि जब पहला लॉकडाउन खुलेगा तो कुछ राहत मिलेगी लेकिन अब चुकि कोरोना का संक्रमन पूरी दुनिया में अभी भी कम नहीं हुआ है तो ऐसे में अंतरराश्ट्रिय उडानों पर अभी विचार फिलहाल कोई देश नहीं कर रहा है और ये जो कोरोना का संक्रमन वो ते तो वहां की सरकार ने भी एहतियात के तौर पर लॉकडाउन किया हुआ था और वहां पर भी कई सारे प्रतिबंद लगाए हुए हैं और अंतराश्ट्रिय उडाने तो सभी देशों में बंध है और इसी वज़े से ये चात्र जो है वो वापस नहीं लोट पाए वंदे मात अभियान चल रहा है और जो लगाता अब इस अभियान के तहट दुनिया के जो दूसरे देशों में फसे भारत के लोग हैं उन्हें वापस लाने का काम हो रहा है और शर्त यह है कि जब वो यहां वापस लोटेंगे तो खुद के खर्चे पर या तो वो घर में क्वारिंट हो या फिर उन्हें होटल में क्वारिंटाइन किया जाएगा और उसका खर्चा जो है इन यात्रियों को वहन करना होगा तो इन यह जो तमाम सारी जो शर्ते हैं उस आधार पर वापस लाया जा रहा है और जब यह चात्र पहुंचेंगे तो उन्हें 14 दिन के लिए जरूर या तो वो होम कॉरेंटाइन हो सकते हैं या फिर किसी होटल में उनके रहने की विवस्ता की जाएगी तो वहां का जो खर्च है इन्हें वहन करना पड़ेगा ऐसी यह भारत सरकार की शर्त है सभी लोग जो यात्री बाहर से आ रहे हैं उनके लिए यह शर्ते लागू की सबसे बड़ी बात यह है रोमिता की मध्यविजश सरकार ने इन्होंने सोचल मीडिया के जरीए गोहार लगाई थी और मध्यविजश सरकार ने संग्यान लिया बंसल नियूज ने भी इसे प्रमुकता से दिखाया था कि इस पर इन्हें वापस लाया जाए चुले बहुत गाइडलाइन्स और नियम इने फॉलो करने हूंगे यहां पर लोटने के बात इसकी जानकारी भी विजश जीन आपको दी